यूपी विदानसभा चुनाव संपन्न हो चुके हैं पैंच राज्यों सहित यूपी के विदानसभाचुनाव संपन्न हो चुके हैं और अभी शपत गेहन भी नहीं हो पाया नय cm का उसके बावजूद भी जो गैस सिलंडर के दाम है जो रसोई गैस है उसमें पचास रुपए का इजाफा हो गया है जिसने आम आदमी के बजट को बिगाड दिया है और इसका खासा प्रभाव देखने को मिल रहा है तो यह पचास रुपए जो बड़े हैं गैस इस पर आये जानते हैं ग्रहणियों की राये आम जनता की राये क्या नाम है मैं आपका राम कुमारी क्या कहना चाहिए गैस के दाम बढ़ गए हर एक की स्थित नहीं है कि जो ले सके लेकिन सरकार को सोचना चाहिए ये तो रेट सही देने चाहिए कि हर घर में जरूरत होती है कि पचास रुपए बढ़े हैं पचास रुपए क्या हमेशा बढ़ता ही तो है ऐसा कभी कम हुआ नहीं बढ़ता जाता है जब देखिए तो गैस के पेट्रॉल के इसा चीजों के दाम जो बढ़ रहे हैं तो ये सरकार को थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए कि सरकार कर क्या रही है मैं मम कमाने वाले एक हैं खाने वाले चार हैं तो कहां से पहले सलेंडर इतना सस्ता था अब इतना महेंगा हो गया हम लोग कहां से गैस भरवाएंगे एक महीने भी चल पाता है सलेंडर हम लोगों का अबता हजार रुपए दाम हो गया गरीब इनसा और भी इंसान की दिक्कत है अमीर इंसान तो भई हर कहीं से खालेगा गरीब इंसान कहां से खाएगा कि हम लोग प्तुपाद पर कमाने खाने वाले कहां से पैसा लेकर आएंगे बच्चों को पढ़ाना आए लिखाना आए खाना दो रोज़का है तो यह आम आदमी के लिए नहीं बलकि मीडियम लेविल के लिए भी बहुत कॉस्टली हो रहा है तो इसलिए गास सिलेंडर के रेट अब तो नहीं बढ़ना चाहिए ना आज ही मैंने पे किया है 950 तो इस वेरी कॉस्टली तो अब बहुत नहीं बढ़ना चाहिए झाल